चलिए फ्रेंड्स, टिप नंबर वन आपको डेफिनेटली पसंद आने वाला है और ये टिप दही को लेकर है। कई बार क्या होता है, दही हम ज़्यादा जमा लेते हैं और वो खाया नहीं जा रहा है तो दो से तीन दिन में ही दही खट्टा होने लगता है। या आपको अर्जेंटली कहीं बाहर जाना है तब भी उस केस में आप कैसे दही को बचा के रखें, उसके लिए एक छोटी सी टिप है। तो इसके लिए आपको क्या करना है फ्रेंड्स, आप ले ले फ्रेश नारियल का टुकड़ा। जी हाँ फ्रेंड्स, नारियल का टुकड़ा ले लेना है। आप सूखा नारियल भी यूज़ कर सकते हैं, बट फ्रेश नारियल आपको ज़्यादा अच्छे रिजल्ट्स देने वाला है। तो यहाँ मैंने एक कटोरी यहाँ दही ले लिया है, तो उसमें ये छोटा सा टुकड़ा आपको डाल देना है इस तरह से नारियल। इससे आपका दही बड़े दिनों तक फ्रेश रहता है, 10 से 12 दिनों तक ये एकदम फ्रेश रहेगा, बिल्कुल भी खट्टा नहीं होगा। अगर आप ऐसी जगह पे रहते हैं जहाँ ह्यूमिडिटी ज़्यादा है, गर्मी ज़्यादा है, तो ये वाली ट्रिक आप हमेशा ट्राई कर सकते हैं। मैं ये ट्रिक ट्राई करती हूँ और दही एकदम फ्रेश रहता है लंबे समय तक। कैसी लगी ये टिप कमेंट करें। चलिए फ्रेंड्स, अगली टिप डेफिनेटली आपको पसंद आने वाली है। तो आज मैं आपको इंस्टेंट मावा की रेसिपी बताऊंगी, वो भी आप 10 मिनट के अंदर घर पे आराम से बना सकते हैं। बाहर से मावा लाना भूल जाएंगे जब आप ये रेसिपी ट्राई करेंगे। तो नॉन स्टिक पैन में मैंने दो चम्मच देसी घी ले लिया है। अब फ्लेम को लो कर लेंगे फ्रेंड्स और इसमें मैं ऐड कर लूँगी आधा कप दूध। दूध ये नॉर्मल दूध है जो हम गर्म करके फ्रिज में रखते हैं, वही दूध लिया है मैंने और इसको एक बार मिला लेंगे। अब इसमें हम डालेंगे फ्रेंड्स दो कप भर के मिल्क पाउडर। तो ये एक कप और ये दूसरा कप, और इन सारी चीज़ों को आपको मिला लेना है। बस सिर्फ और सिर्फ ये तीन चीज़ से हमारा मावा बनके रेडी होगा, वो भी 10 मिनट के अंदर। डिपेंड कि आप कितनी क्वांटिटी बना रहे हैं वैसे तो ये तो मेरा पाँच से सात मिनट में ही बनने वाला है। अच्छी तरह से आपको मिक्स कर लेना है। नॉन स्टिक पैन लेंगे तो बहुत ही बढ़िया, बिल्कुल चिपकेगा नहीं, वेस्ट नहीं जाएगा फ्रेंड्स। और आपको इसको अच्छी तरह से पकाना है, सेमी ड्राई करना है, पूरा ड्राई नहीं करना है, अदरवाइज़ वो कड़क हो जाएगा, इसलिए सेमी ड्राई रखना है ताकि इसका मॉइस्चर भी इसके अंदर रहे। तो पाँच से सात मिनट लो फ्लेम पे लगातार इस तरह से चलाते हुए आप इसे पकाएं। फ्रेंड्स, ऐसे टाइम में जब त्यौहार आ रहे हैं, स्पेशली रक्षाबंधन आ रही है, मिठाई घर पे बनानी है, इंस्टेंट आपको काम करना है, झटपट काम करना है, मार्केट से ना लाके घर पे इस तरह से आप मावा बना सकते हैं। मिल्क पाउडर की रेसिपी भी मेरे चैनल पे ऑलरेडी है, ज़रूर चेक करिएगा घर पे आप मिल्क पाउडर आसान तरीके से कैसे बना सकते हैं। अगर देखना चाहते हो वीडियो तो कमेंट करिएगा। तो ये देखिए फ्रेंड्स, अब इसने पैन छोड़ दिया है, ये देख सकते हैं आप। गैस को ऑफ कर लूँगी फ्रेंड्स और ये देखिए क्या बढ़िया कलर आया है और टेक्सचर भी बढ़िया। चलिए इसे ट्रांसफ़र कर लेते हैं एक कंटेनर में। तो मैंने यहाँ कांच का कंटेनर ले लिया है और इस मावे को हम ट्रांसफ़र कर लेते हैं।
अब आप इसकी इंस्टेंट रेसिपीज़ बना सकते हैं, डेजर्ट बना सकते हैं, पेड़े बना सकते हैं, इसके मीठे पराठे बना सकते हैं फ्रेंड्स, गुलाब जामुन बना सकते हैं, बहुत सारी रेसिपीज़ इससे बना सकते हैं। बाहर से लाने से अच्छा आप इस तरह से मावा बनाए, देखिए एकदम मॉइस्ट और परफेक्ट है। तो अब आप इसको बंद करके फ्रिज में रख दें, एक महीने तक आप इसे यूज़ कर सकते हैं। तो है ना बहुत ही बढ़िया और टाइम सेविंग टिप, कैसी लगी ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। चलिए फ्रेंड्स, अगली टिप डेफिनेटली आपको पसंद आने वाली है। तो आज मैं आपको मार्केट में जो महँगी चॉकलेट मिलती है वही चॉकलेट घर पे आसान तरीके से बनाना बताऊंगी। बच्चे तो खुश हो जाने वाले हैं, आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। पैन में एक छोटा सा चम्मच घी का डाल दिया है और दो कप भर के मैंने यहाँ फुल क्रीम दूध ले लिया है। और बेसिकली अब हमें दूध को पकाना है। तो ये जो रेसिपी है बहुत जल्दी बन जाती है फ्रेंड्स। तो मैं यहाँ क्या करने वाली हूँ, हाई फ्लेम पे इसे लगातार चलाते हुए करने वाली हूँ। अगर आपके पास टाइम नहीं है, दूसरा काम है, तो लो फ्लेम पे दूध को आराम से बॉईल होने दे। जब दूध में बॉईल आ जाए तब हम इसमें ऐड करेंगे फ्रेंड्स आधा से भी कम शुगर। तो मैंने यहाँ शुगर डाल दिया है। वैसे शुगर आप आपके हिसाब से कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। और इसे अब हम बॉईल करेंगे पाँच मिनट के लिए। तो मैं हाई फ्लेम पे इसे लगातार चलाते हुए पाँच मिनट के लिए इसे बॉईल करूँगी। शुगर डालने की वजह से इसका कलर भी चेंज हो जाएगा और बॉईल करने की वजह से ये रिड्यूस हो जाएगा। पाँच मिनट हो चुके हैं, ये रिड्यूस हो चुका है। इसी टाइम पे मैं इसमें डालूंगी फ्रेंड्स डेसिकेटेड कोकोनट। तो डेढ़ कप के करीब मैं इसमें कोकोनट पाउडर डालूंगी। एक कप डाल दिया और ये आधा कप डेसिकेटेड कोकोनट आराम से मार्केट में मिल जाता है फ्रेंड्स। तो आज मैं आपको जो मार्केट में बाउंटी चॉकलेट मिलती है ना, वही बनाना बता रही हूँ फ्रेंड्स। इसे अब हमें पकाना है जब तक कि ये इस तरीके से ड्राई ना हो जाए। तो इसमें और और तीन से चार मिनट लग जाएंगे, ज़्यादा मिनट नहीं लगेंगे अगर आप हाई फ्लेम पे करेंगे। अब आप इसमें कंडेंस मिल्क डाल के भी बना सकते हैं फ्रेंड्स, बट कंडेंस मिल्क डालने से अंदर का जो पार्ट है वो हार्ड हो जाता है। अगर आप दूध में इस तरह से जैसे मैं बता रही हूँ उस तरह से पकाएंगे तो एकदम सॉफ्ट रहेगा। तो गैस को ऑफ कर लेते हैं और इसको थोड़ा सा हम ठंडा होने देते हैं कि हम जितना छू पाएँ उतना ठंडा हो जाए, क्योंकि ठंडा होने के बाद थोड़ा सा और ड्राई हो जाएगा। तो इसी टाइम पे आप इसको बंद कर लें। तो देखिए फ्रेंड्स, पाँच से छः मिनट हो चुके हैं। अब ऐसे लग रहा है कि मैं इसे छू पाऊंगी और ये देखिए काफ़ी ड्राई भी हो रहा है, आप देख सकते हैं। तो चलिए अब इसकी चॉकलेट्स बनाना शुरू करते हैं। तो ले ले आप आपके हिसाब से छोटी बड़ी जैसे बनाना है। इस तरह से सिलेंडर पहले आप बना लें और फिर आप इसको एक रेक्टेंगल शेप दे दें, जो हमारी बाउंटी चॉकलेट का होता है ना, बस वही शेप दे रही हूँ मैं इस तरह से।
ये देखिए। वैसे आप इसको कोई भी शेप दे सकते हैं, सर्कल दे सकते हैं, स्क्वायर बना सकते हैं, जो चाहे वो। बट आज मैंने आपको बाउंटी चॉकलेट बोला तो मैं तो यही शेप का बनाने वाली हूँ। एक और टिप यहाँ देना चाहती हूँ फ्रेंड्स कि अगर आप एक ही साइज़ की बनाना चाहते हैं तो आप कोई भी चम्मच या छोटी कटोरी का हेल्प ले सकते हैं, उससे एक ही साइज़ के आपके ये चॉकलेट्स बनेंगे। तो इस तरह से आप सारे रेक्टेंगल्स को प्रिपेयर कर लें और थाली में आप इस तरह से रख लें। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ सारे प्रिपेयर कर लिए हैं। ये अभी काफ़ी सॉफ्ट है और इसके ऊपर हमें चॉकलेट की लेयरिंग करनी है, इसलिए मैं इसे फ्रीज़र में रखूँगी सेट होने के लिए 10 मिनट के लिए, या आप फ्रिज में रखें 20 मिनट के लिए। तब तक हम यहाँ चॉकलेट की प्रिपरेशन कर लेते हैं। तो यहाँ मिल्क कंपाउंड चॉकलेट लिया है मैंने फ्रेंड्स, आप डेयरी मिल्क वगैरह का भी यूज़ कर सकते हैं। तो इसको मैं इस तरह से कट कर लूँगी ताकि अच्छी तरह से मेल्ट हो जाए। इसको मेल्ट करने के भी दो तरीके हैं फ्रेंड्स। आप अगर आपके पास माइक्रोवेव है तो माइक्रोवेव में 30-30 सेकेंड के लिए आप कर सकते हैं, या आप डबल बॉयलर के इससे भी कर सकते हैं। एक छोटे बर्तन में पानी ले ले थोड़ा सा और ऊपर एक बड़ा सा बर्तन रख ले और उसके अंदर चॉकलेट रख ले। पानी बिल्कुल भी बर्तन पे टच नहीं होना चाहिए। तो उस तरीके से भी आप मेल्ट कर सकते हैं, बट मैं माइक्रोवेव में इसे 30 सेकेंड के लिए रखूँगी और एक बार मिक्स करूँगी और फिर से 10 से 15 सेकेंड के लिए रखूँगी। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने एक बार मिला के इसको फिर से 10 सेकेंड के लिए रख दिया था और ये परफेक्टली मेल्ट हो चुकी है। और जब भी आप चॉकलेट को मेल्ट करें तो ये देखिए कि जो भी बर्तन में आप मेल्ट कर रहे हैं उसमें पानी नहीं होना चाहिए, ना ही आपके चम्मच जो भी आप जिससे मिक्स कर रहे हैं उसमें पानी नहीं होना चाहिए। चॉकलेट मेल्ट है, चलिए एक और प्रिपरेशन कर लेते हैं। तो यहाँ इको बेक का मैंने पार्चमेंट पेपर लिया है, बटर पेपर का भी यूज़ कर सकते हैं, इससे हमारी चॉकलेट बिल्कुल वेस्ट नहीं होगी। आगे आप देखते जाइएगा। तो प्लेट के ऊपर रख लिया है क्योंकि बाद में हमें थोड़ा सा फ्रिज में इसको सेट करने के लिए रखना पड़ेगा। और ये भी सेट हो चुके हैं, ये देखिए बढ़िया लग रहे हैं ना एकदम टेम्पटिंग। इसी तरह से भी एंजॉय कर सकते हैं फ्रेंड्स, बट बच्चों को चॉकलेट के साथ ज़्यादा पसंद आता है। तो मैंने यहाँ ये ले लिया है और अब मैं फॉक से इसके ऊपर डाल दूँगी चॉकलेट और उसी से धीरे से हम उठा लेंगे और दूसरा फॉक भी ले लूँगी और जो एक्स्ट्रा चॉकलेट है वो हम निकाल देंगे इस तरह से, ये देखिए। और इस तरह से आप इसको पेपर पे रख लें। तो यहाँ एक और ले लूँगी और इस तरह से आप कोट कर लें, ये देखिए एकदम बढ़िया। तो दो फॉक से करेंगे ना तो एक्स्ट्रा जो चॉकलेट है नीचे से ड्रिप होती जाएगी, तो आप इस तरह से लेते जाइए, इसको धीरे से आप स्लाइड करिए, ये देखिए। तो इसे फ्रीज करना ज़रूरी है फ्रेंड्स, तभी ये परफेक्टली कोट होगा, अदरवाइज़ फिर ये टूट जाएँगे जब आप चॉकलेट में डालेंगे। तो ये टिप याद रखिएगा। तो यहाँ मैं इसको बना लेती हूँ इस तरह से सारे। तो देखिए फ्रेंड्स, काफ़ी ज़्यादा हो गए हैं और ये सेट भी हो चुका है, बट मैं इस पर मार्क्स लगाना भूल गई, तो आप इस तरह से मार्क्स लगा सकते हैं जैसे बाउंटी चॉकलेट में होता है। तो मैंने यहाँ प्रिपेयर कर लिए हैं। अब मैं इसे 10 मिनट के लिए फ्रिज में रखूँगी। वैसे ठंडे थे तो जल्दी से सेट हो गया है चॉकलेट, फिर भी 10 मिनट के लिए छोड़ देते हैं फ्रिज में। 10 मिनट हो चुकी है फ्रेंड्स और मैंने पाँच मिनट पेपर इसलिए बोला था, देखिए एकदम आसानी से निकल के आता है। अब इसको हम अच्छी तरह से क्लीन कर लेंगे, जो साइड की चॉकलेट्स है उसको इस तरह से निकाल लेंगे।
ये देखिए ये देखिए, एकदम अच्छी तरह से परफेक्ट हमारी बाउंटी चॉकलेट रेडी हो चुकी है। और ये देखिए पार्चमेंट पेपर पे एक भी चॉकलेट यहाँ चिपकी नहीं है। अगर आप प्लेट वगैरह पे रखते हैं तो उस पर चिपक जाएगी और अच्छी फिनिशिंग नहीं आएगी, इसलिए पार्चमेंट पेपर यूज़ करना अच्छा लगता है मुझे। और इस पेपर को आप बार बार यूज़ भी कर सकते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारी मार्केट में मिलने वाली बाउंटी चॉकलेट घर पर रेडी है, जो बहुत महंगी मिलती है। तो घर पे आप आसान तरीके से इस तरह से ढेरों बना सकते हैं सस्ते में, और इसमें टाइम भी कम लगता है और मेहनत भी कम। तो आया कि नहीं मुंह में पानी, ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। चलिए कट करके भी बता देती हूँ। देखिए अंदर से एकदम मॉइस्ट है, जैसे मार्केट में मिलता है बस उसी तरह से है फ्रेंड्स। आप ऊपर से डार्क चॉकलेट लगाएंगे तो और अच्छा लगेगा। अभी फ़िलहाल मेरे पास था नहीं, बट दूध में ही बनाइएगा फ्रेंड्स। शॉर्टकट करना चाहते हैं तो मिल्क मेड का या कंडेंस मिल्क का भी यूज़ कर सकते हैं। कैसी लगी आपको ये रेसिपी ज़रूर मुझे कमेंट करके बताइएगा। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको आज की Amazing Tips? कौन सी टिप आपको सबसे ज़्यादा पसंद आई उसके लिए ज़रूर कमेंट करिएगा। कोई भी फीडबैक हो, सजेशन हो या रिक्वेस्ट हो तो मुझे ज़रूर लिख के भेजिएगा। फ्रेंड्स, बहुत ज़्यादा मेहनत कर रही हूँ तो एक लाइक कर दीजिएगा। अगर आप यहाँ तक वीडियो देख रहे हैं तो डेफिनेटली आपको पसंद आई होगी। इससे मुझे मोटिवेशन मिलता है और भी अच्छे वीडियो बनाने के लिए। शेयर कीजिएगा आपके फ्रेंड्स और फैमिली के साथ अगर आपको ये वीडियो यूज़फुल लगे। सब्सक्राइब कीजिए घंटे के साथ ताकि सारे वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। Till then, take care, bye bye.